दोस्तों, DiGi IndiA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने पटवारी भर्ती परीक्षा को लेकर एक बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन जारी किया है। ये मुख्यतः संशोधन है विज्ञप्ति में, और ये जो संशोधन है वो पदों की संख्या में संशोधन किया गया है। जो वैकेंसी है वो बढ़ाई गई है। तो कितनी वैकेंसी बढ़ाई गई है यहाँ पे मैं अभी आपको बता दूंगा। और ये लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, डेट यहाँ पे देख सकते हो, आज ही का ये नोटिफिकेशन है जो कि Rsmssb ने जारी किया है। तो सबसे पहले तो बता दूं, जो पुराने पद थे वो सारे के सारे पद थे राजस्व विभाग में, टोटल 5378 पद, जिसमें नॉन टीएसपी के थे 4615 और टीएसपी के थे सात सौ तिरसठ। अब यहाँ पे दो विभाग और इसमें जुड़ गए हैं, जिसमें राजस्व विभाग के अलावा उपनिवेश विभाग और भू प्रबंधन विभाग यहाँ पे जुड़े हैं। तो जो राजस्व विभाग की जो टोटल तिरपन सौ अठहत्तर वैकेंसीज थी उनको घटा दिया गया है और घटा के चार हज़ार सात सौ बानवे पद कर दिए गए हैं। अब आप यहाँ पे बोलोगे कि आप अभी पद, पद बढ़ाने की बात कर रहे थे लेकिन आप घटाने की बात कर रहे हो। जी हाँ, राजस्व विभाग में पद घटाए हैं, लेकिन ये जो दो और विभाग जुड़े हैं इनके भी यहाँ पे पद अब आ चुके हैं। तो टोटल जो देखा जाएगा ओवरऑल तो यहाँ पे पदों में इजाफा ही हुआ है। ठीक है, तो राजस्व विभाग के आप देख लिए चार हज़ार सात सौ बानवे पद। इसके अलावा उपनिवेश विभाग के एक सौ सोलह पद इसमें जुड़ गए हैं और भू प्रबंधन विभाग के टोटल सात सौ दो पद भी इसमें जुड़ गए हैं। तो जो टोटल अब पद हो गए हैं वो हो गए हैं पाँच हज़ार छः सौ दस पद। तो ये अब है और ये पुराने पद है। ठीक है, यानी कि ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पे पदों में इजाफा हो चुका है, लेकिन यहाँ पे विभागों में बांट दिया गया है। ठीक है, तो टोटल जो पदों में इजाफा हुआ है वो हुआ है दो सौ बत्तीस पदों का। तो अच्छा खासा यहाँ पे इजाफा हुआ है और इसका फ़र्क साफ साफ आपकी जो कट ऑफ जाने वाली है प्री की उस पर देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी है जिन्होंने पटवारी भर्ती का एग्ज़ाम दिया था। अब यहाँ पे कट ऑफ थोड़ी कम जाएगी, थोड़ा बहुत फ़र्क यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कौन से ज़िले के लिए कितने कितने पद हैं, यहाँ पे कैटेगरी वाइज सब कुछ देख सकते हो। इस टेबल का आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हो, देख लीजिए। अब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे अनुसूचित क्षेत्र के लिए भी सेम यहाँ पे दिखा दिया गया है। ठीक है, तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्टेट वाइज यहाँ पे ये वर्गीकृत किया गया है। एक बार फिर से मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो और देख सकते हो। ठीक है, तो ये है नोटिफिकेशन जो कि आज ही जारी हुआ है Rsmssb के द्वारा। टोटल दो सौ बत्तीस पदों का इजाफा पटवारी भर्ती के लिए और प्री हो चुका है। जो कट ऑफ है उसमें यहाँ पे इसका फ़ायदा आपको मिलेगा। कट ऑफ जो है वो अब कम जाएगी, कम हो जाएगी, एक दो नंबर जितने भी होगी, लेकिन कम ज़रूर होगी क्योंकि पदों में यहाँ पे अच्छा खासा इजाफा हुआ है। दो सौ बत्तीस पद नए जुड़े हैं। तो ये थी पटवारी से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ और इसी प्रकार की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल DiGi IndiA को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हमारे चैनल DiGi IndiA पे आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन मिलती है और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती है, जिससे कि आप किसी भी इन्फॉर्मेशन से चूके नहीं और किसी भी भर्ती से वंचित नहीं रहे, और यही हमारा उद्देश्य है। Thank you friends, thanks for watching with this video.